नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z process. आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक ऐसा पोर्टल है जिसमें अगर आप ID password को क्रिएट कर लेते हैं तो ऑल स्टेट का जितना भी गवर्नमेंट का स्कीम होगा इसी पोर्टल के माध्यम से All Service के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे पोर्टल पे आपको जाने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों ID password को कैसे क्रिएट करना है और ऑल स्कीम के लिए अप्लाई किस प्रकार से करना है, तो उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पोर्टल पे इस प्रकार से चले आना होगा। इस पोर्टल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे हम नीचे आते हैं तो लॉगिन होने के लिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है। तीन ऑप्शन से आप लॉगिन हो सकते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है डीजी लॉकर के माध्यम से आप लॉगिन हो सकते हैं। दूसरा ऑप्शन दिया गया ई प्रमाण के द्वारा आप लॉगिन हो सकते हैं। तीसरा ऑप्शन दिया गया जन परिचय के द्वारा आप लॉगिन हो सकते हैं। अगर ये तीनों आईडी अगर आपके पास बना हुआ नहीं है तो फिर किस प्रकार से आपको आईडी को क्रिएट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है रजिस्टर now के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है ID password को क्रिएट करने के लिए। तो ID password create करने के लिए यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना, जनरेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक करना। आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP को सेंड किया जाता है, OTP को आपको फिलअप करना है। फर्स्ट नेम यहाँ पे फिलअप करना है, लास्ट नेम फिलअप करना है, डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जेंडर को सिलेक्ट करना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए आईडी यहाँ पे क्रिएट करने के लिए ID password create करने के यहाँ ऑप्शन दिख जाता है। पर दोस्तों यहाँ पे जो क्या प्रॉब्लम यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है कि इस वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा, नहीं पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करने का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा है। तो बहुत लोग को यही प्रॉब्लम देखने के लिए यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे ID password create नहीं हो रहा है तो फिर दूसरे तरीका से ID password को क्रिएट कैसे करना है तो उसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना होगा। और सबसे आसान तरीका से ID password को क्रिएट करने के लिए आपको कौन सा ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन विथ डीजी लॉकर, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपका डीजी लॉकर में अकाउंट पहले से है तो यहाँ पे अपना यूजर ID password डालकर आपको लॉगिन हो जाना है। अगर पहले से आपका डीजी लॉकर में अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे देखिए न्यू यूजर के ऑप्शन, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद इस प्रकार एक पेज ओपन हो जाता है। तो आईडी क्रिएट करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल नंबर को फिलअप करना, जनरेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक करना, मोबाइल नंबर पे जो भी OTP जाएगा यहाँ पे आपको टाइप कर लेना। यहाँ पे अपना फुल नेम को फिलअप करना, जो आपके आधार कार्ड पे नाम होगा वही नाम को यहाँ पे फिलअप करना है। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जेंडर को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको एक यूजर आईडी अपना मनपसंद से यहाँ पे क्रिएट कर लेना।
उसके बाद यहाँ पे जो है कि अपना मनपसंद से कोई पिन नंबर यहाँ पे आपको टाइप करना है। कंफर्म यहाँ पे आपको पिन नंबर को टाइप कर लेना है। जैसे नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है इस बॉक्स पे सबसे पहले टिक आउट करना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों फिर आपका अकाउंट जो है कि क्रिएट हो जाता है। और इस प्रकार से बहुत ही आसान तरीका से इस पोर्टल का ID password को क्रिएट कर सकते हैं। दूसरे तरीका से अगर आप ID password को क्रिएट करते हैं तो दोस्तों eKYC वहां पे आपको खोजा जाएगा, पैन कार्ड नंबर खोजा जाएगा। अगर इस तरह से अगर आप करते हैं तो आपको कुछ भी यहाँ पे देने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो अब यहाँ पे ID password अगर आपका क्रिएट हो जाता है तो यहाँ पे देखिए लॉगिन होने के लिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया। यूजर नंबर से आप यूजर ID number से लॉगिन हो सकते हैं, मोबाइल नंबर के द्वारा लॉगिन हो सकते हैं। अदर में दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट आ जाता है। देखिए सिलेक्ट ID पे जैसे क्लिक करते हैं तो Aadhaar number, PAN number, driving licence के द्वारा आप लॉगिन हो सकते हैं। तो चलिए यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं मोबाइल को। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करना, पिन नंबर यहाँ पे फिलअप करना, इस बॉक्स पे टिक आउट करना, साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करना। आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP को सेंड किया गया है और उस OTP को यहाँ पे टाइप करना, साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों ऑल इंडिया में जितना भी सर्विस है इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट का जितना भी स्कीम है इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारे यहाँ पे स्कीम दिया गया है और यहाँ पे देखिए पोर्टल के भी नाम यहाँ पे दिया गया है। और ए साइड में जैसे हम यहाँ पे जूम करते हैं तो यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो है कि इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। जिस स्टेट का आप स्कीम देखना चाहते हैं उस स्टेट पे आपको सिंपल सा क्लिक करना होगा। जैसे हम यहाँ पे एक स्टेट को ले लेते हैं बिहार। जैसे हम बिहार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो बिहार का जितना भी स्कीम होगा इस पोर्टल पे आपको देखिए इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों अभी हाल फिलहाल में जो है कि बिहार का राशन कार्ड अप्लाई करने का इसी पोर्टल पे ऑप्शन को ऐड किया गया है। तो कैसे अप्लाई करना होगा तो यहाँ पे देखिए दिया गया है यहाँ पे सर्च के ऑप्शन। जैसे आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जैसे आप टाइप करते हैं राशन, इस प्रकार से हम देखिए टाइप करते हैं। जैसे हम सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बिहार राशन और राशन कार्ड के लिए अप्लाई करना है तो सिंपल से आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको देखिए एक्सेस now के ऑप्शन पे सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए इस प्रकार से क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन के ऑप्शन। लॉगिन के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है और यहाँ से जो है कि आप नए राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों ऑल इंडिया के लिए आप दोस्तों यहाँ से जो है कि इस पोर्टल के माध्यम से All Service के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।